हेलो प्यारे बच्चों, मैं मधुमाला आपका स्वागत करती हूँ हमारी आज की कक्षा में। तो बच्चों, आज हम कक्षा पाँच की हिंदी पाठ्य पुस्तक रिमझिम से पाठ ASHIYAI SHER KE LIYE MEETHI GOLIYAAN पढ़ेंगे। बच्चों, जैसा कि यह पाठ का नाम है ASHIYAI SHER KE LIYE MEETHI GOLIYAAN, और इसके समक्ष आप चित्र भी देख सकते हैं, यह एक ASHIYAI SHER के ऊपर ही आधारित है। लेकिन आगे बढ़ने से पूर्व आपको ये बता दूँ कि यह अखबा-, अखबार में छपी हुई एक रिपोर्ट की चर्चा यहाँ पर की गई है। तो चलिए बढ़ते हैं पाठ में। नई दिल्ली। नई दिल्ली घाघस एक ASHIYAI SHER चिकित्सा की दुनिया का एक जीता जागता चमत्कार बन गया। बचने की कोई उम्मीद न होने पर भी आज वह जिंदा है और पहले की तरह गरजता है। बच्चों, यह दिल्ली के अखबार में, अ, दी गई एक रिपोर्ट पर आधारित है और इस रिपोर्ट की, में की चर्चा करने वाले हैं दिल्ली के चिड़ियाघर के निदेशक डी एन सिंह, जिन्होंने इस रिपोर्ट में एक घाघस नाम के शेर के बारे में कुछ जानकारी दी है और ये बताया है कि यह तो एक चमत्कार से कम नहीं कि वो आज सही सलामत और जिंदा है। घाघस को अक्टूबर 2004 को दिल्ली के चिड़ियाघर में लाया गया था। वह चिड़ियाघर के माहौल में अच्छी तरह से रम गया था। 15 मार्च को उसने रोज की तरह अपना खाना पूरा नहीं खाया। तो बच्चों, यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि कैसे घाघस नाम का ASHIYAI SHER जब दिल्ली के चिड़ियाघर में आया तो वह अपने आसपास के वातावरण में के अनुसार अपने आप को ढाल चुका था। लेकिन ये भी बताया गया इस रिपोर्ट में कि 15 मार्च को उसने ठीक से अपना भोजन नहीं किया। यहाँ पर माहौल शब्द का अर्थ है वातावरण। चिड़ियाघर के डॉक्टरों ने इस बात पर ध्यान देते हुए उसे 3 दिन तक लगातार सुई लगाई, पर इससे उसे कोई फायदा न हुआ। अब तो उसने खाना एकदम छोड़ ही दिया था और मुंह से लार भी बहने लगी थी।
सर्वप्रथम हम इसका सब शब्दार्थ देखेंगे। फायदा, फायदा का अर्थ होता है लाभ। यानी यहाँ पर ये बताया जा रहा है इस रिपोर्ट में कि चिड़ियाघर में जैसा कि आप सब जानते हैं वहाँ पर भी पशु चिकित्सक होते हैं, और क्योंकि घाघस नाम के इस शेर की तबीयत ठीक नहीं थी, उसे लगातार सुइयां दी जा रही थी। जैसे आप बीमार होते हैं तो डॉक्टर आपको सुई लगाता है, उसी प्रकार पशु के बीमार पड़ने पर पशु चिकित्सक उन्हें सुइयां लगाते हैं। क्यों लगा रहे थे? क्योंकि अब उसने बिल्कुल खाना पीना बंद कर दिया था और अब उसके मुंह से लार टपक रही थी। बच्चों, लार का अर्थ होता है थूक, अंग्रेजी में इसे सलाइवा भी कहते हैं। तो अब क्योंकि वो बीमार हो गया था, अब उसके मुंह से लार लगातार गिरती जा रही थी। इसे देख के अंदाजा लगाया जा सकता है कि अब उसकी अवस्था और खराब हो रही थी। देखते हैं आगे रिपोर्ट में और क्या कहा गया। घाघस की गिरती हुई हालत देख उसके खून के नमूनों की जांच के लिए भेजे गए। हालांकि इस बीच घाघस ने थोड़ा बहुत तो खाना शुरू कर ही दिया था, पर उसकी हालत ठीक नहीं कही जा सकती। अब जैसा कि इस रिपोर्ट में बताया गया है, उसे सुइयां लगाई जाने लगी और उसके बाद भी उसकी तबीयत जब नहीं संभली तो क्या किया गया, उसके खून के नमूनों की जांच की गई, उसे जांच के लिए भेजा गया। लेकिन तब तक भी उसकी तबीयत ठीक नहीं थी और उसने खाना अभी तक थोड़ा-थोड़ा शुरू ही किया था, लेकिन पूरी तरह से हम नहीं कह सकते हैं कि उसकी तबीयत ठीक थी। वह अपने पिछले पैरों से लंगड़ाने भी लगा था और ठीक से खड़ा भी नहीं हो पा रहा था। दिल्ली के चिड़ियाघर के निदेशक डी एन सिंह ने बताया कि एक महीने के बाद तो हालत ये हो गई है कि घाघस अपने शरीर का पिछला हिस्सा उठाने में असमर्थ हो गया। तो बच्चों, जैसा कि इस रिपोर्ट में बताया गया कि उसकी तबीयत धीरे-धीरे, उसकी तबीयत में कोई सुधार नहीं हुआ और गिरावट ही मौजूद की गई। ये बताया गया कि वो इतना खाना पीना छोड़ने के बाद कमज़ोर हो गया था कि उसके पिछले जो दो पैर थे अब उठने के लायक भी न रहे, वो ठीक से खड़ा भी नहीं हो पा रहा था। और ये जानकारी हमें किसने दी? हमें दी डॉक्टर डी एन सिंह ने, जो कि दिल्ली के चिड़ियाघर के निदेशक थे।
हमने उसे नियमित रूप से दिए जाने वाले मांस के स्थान पर मटन और चिकन खाने के लिए दिया। खाने में किए गए बदलाव का असर हुआ और घाघस ने 70 से 80 प्रतिशत तक खाना खाया, जो कि एक अच्छा संकेत था। हालाँकि उसकी हालत में कोई सुधार नजर नहीं आ रहा था। बच्चों, यहाँ पर नियमित का अर्थ होता है लगातार, यानी कई डॉक्टर्स उसे लेकर के हमेशा ध्यान में उसकी बातों को रखते थे, उसने क्या खाया, क्या पिया, उसे दवाई समय पर दी जा रही है कि नहीं दी है। लेकिन इसके बावजूद उसकी सेहत में कोई सुधार नहीं नापा गया। तब उसके खाने के चीज़ों को बदल दिया गया, यानी जो वो रोज़ खाता था उसे बदल करके मटन और चिकन दिया गया। अब उसने थोड़ा बहुत खाना शुरू कर दिया था, लेकिन फिर भी वह पूरी तरह से स्वस्थ अभी भी नहीं हुआ था। चिड़ियाघर के सभी लोग चिंतित हो गए। हालत ऐसी हो गई थी कि अब दिन गिनने के अलावा कोई चारा न था। घाघस की यह दशा देखकर हमने हमने अर्थात दिल्ली के चिड़ियाघर के निदेशक ने और उनकी टीम ने, हमने गुजरात के वन्य जीव विशेषज्ञों से यह सोच करके सलाह लेने का निर्णय किया कि कि सिंह भारत में सिर्फ गुजरात के गिर जंगलों में ही पाए जाते हैं, शायद वे ही कोई राह सुझा सके। यहाँ पर निर्णय निर्णय शब्द का अर्थ है फैसला, फैसला लेना। तो जब घाघस ASHIYAI SHER की सेहत में कोई भी सुधार नहीं दिख रहा था, तब लोग अत्यधिक चिंतित हो गए थे और अब उनके पास कोई भी चारा नहीं बचा था सिवाय दिन गिनने के। अर्थात उन्हें लग रहा था कि अब किसी भी समय उसकी मृत्यु हो सकती है। लेकिन यह सब देख करके फिर क्या हुआ, फिर उन्होंने दूसरे वन्य जीव के जो निदेशक थे उनसे बातचीत की गई और उन्हें लगा कि शायद इसके द्वारा ही कोई अन्य रास्ता निकल के सामने आए। सिंह ने बताए, आगे बताया कि गुजरात के प्रमुख वन्य जीव संरक्षक, संरक्षक का अर्थ होता है बचाव करने वाला। सिंह ने आगे बताया, गुजरात के प्रमुख वन्य जीव संरक्षक ने उन्हें आनंद के डॉक्टर आर जी जानी से संपर्क करने का सुझाव दिया। घाघस के इलाज की रिपोर्ट देखने के बाद डॉक्टर जानी ने उसे होम्योपैथी दवाइयां देने की सलाह दी।
बच्चों, जैसे ही ये बात दूसरे स्थान के डॉक्टर अर्थात डॉक्टर आरजी जानी के पास यह केस गई तो फिर क्या हुआ? उन्होंने उस शेर का जब रिपोर्ट पढ़ा तो फिर उन्होंने उस शेर को होम्योपैथी नाम की मीठी गोलियाँ, दवाइयाँ देने की सलाह दी। होम्योपैथी इलाज शुरू होने के दो माह के भीतर ही घाघस की हालत सुधरनी शुरू हो गई और अब वह अपने पैरों पर खड़ा हो पा रहा था। यह बात तीन अगस्त की यानी कि पूरे छह माह तक वह तकलीफ़ में रहा। बीमारी की वजह से वह बहुत कमज़ोर हो गया है, पर हालत में अभी सुधार है। यहाँ पर होम्योपैथी का अर्थ है यह एक इलाज का तरीका होता है। यानी इस इलाज के तरीके की शुरुआत से ही दो महीने के अंदर ही क्या पाया गया? ये पाया गया कि घाघस नाम का जो शेर है उसकी, उसका स्वास्थ्य जो है वो पहले से बेहतर होते जा रहा था। क्यों? ऐसा पाया गया कि पहले उसके पिछले दो पैर पे ऐसा लग रहा था कि जान ही नहीं है, लेकिन ज, जब से दो महीनों से जब वो होम्योपैथी की दवाई ले रहा था, अब वो अपने पैरों पर खड़ा हो पा रहा था। इस हिसाब से देखा गया तो ये पाया गया कि वह ASHIYAI SHER लगभग छः महीने तक इस तकलीफ़ को सहता रहा, परंतु होम्योपैथी की दवाई लेने के उपरांत अब उसकी हालत में काफ़ी सुधार पाया गया है। तो बच्चों, ये रिपोर्ट आपके सामने इसलिए प्रस्तुत की गई कि आप ये समझ सकें कि किस, जिस प्रकार से हम बीमार पड़ते हैं तो हमें डॉक्टर की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार से पशु पक्षी भी जब बीमार होते हैं तो उन्हें भी पशु चिकित्सक की आवश्यकता होती है। तो उम्मीद करती हूँ कि आप इस पाठ को भली भांति समझ पाए होंगे और इसी के साथ अब मैं विदा लेती हूँ। धन्यवाद।